सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। आज हम चर्चा करेंगे भगवत गीता में योगेश्वर श्री कृष्ण ने अर्जुन को जो संदेश दिया है, जो ज्ञान दिया है, उसमें योग के संदर्भ में जो बिंदु आए हैं उन पर आज हम प्रकाश डालेंगे। सामान्यतः आज लोक व्यवहार में जो भी हम योग का अर्थ लेते हैं, पूरे भारत में नहीं अपितु पूरे विश्व में, योग मतलब एक आम जन समझता है कि कसरत है, व्यायाम है, या व्यायाम के साथ साथ जो जिम जाते हैं या फिर एक्सरसाइज करते हैं, जो फिजिकल एक्सरसाइज को योग कहा जाता है। वास्तव में जो योग का जब वर्णन आता है गीता में, तो पूरे शरीर से लेकर उस आत्मा की भगवत्ता को जानने का जो रास्ता है वह योग है कि आत्मा के अंदर जो आत्मा के साथ परमात्मा विराजमान है, उस गूढ़ रहस्य को जानने का मार्ग जो है वह योग है। भगवत गीता में जब योग का सर्वप्रथम हम अर्थ लेंगे कि योग का परिभाषा जो भगवान श्री कृष्ण ने गीता में दी है, उसमें श्री कृष्ण क्या कहते हैं, तो सर्वप्रथम योगस्थः कुरु कर्माणि संगम त्यक्त्वा धनंजय सिद्धि असिद्ध्यो समो भूत्वा समत्वम योग उच्यते। तो ये अर्थ भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन के सम्मुख रखा है। मतलब योगस्थः कुरु कर्माणि संगम त्यक्त्वा धनंजय सिद्धि असिद्ध्यो समो भूत्वा समत्वम योग उच्यते। एक लोक व्यवहार में इसका सरल तरीके से अगर हम अर्थ जानें कि जो भी हम कार्य करें, जो भी हम कर्म करें, जो भी हम सेवा करें, उसको योगस्थ होकर करना है, उसको तटस्थ भाव में रहकर करना है। और अगर हम ऐसा करेंगे तो इसका जो भी परिणाम होगा वह फलदायक होगा, शुभ फलदायक होगा हमारे लिए, ऐसा भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कहा है। और ऐसे करने से क्या होगा, कोई भी हम कार्य करेंगे तो अगर उससे सिद्धि होगी तो सिद्धि होगी मतलब फल, शुभ फल मिलेगा या अशुभ फल मिलेगा। हम उस कर्म को करते जाएं, परिणाम की चिंता ना करें। योगस्थ होकर अगर कर्म करेंगे तो शुभ फल मिले, कोई अच्छा परिणाम आए या बुरे आए, तो दोनों परिस्थितियों में, प्रतिकूलताओं एवं अनुकूलताओं में हम सम रहेंगे, हम घबराएंगे नहीं। हमारा धैर्य जो है, जो आत्मविश्वास है, वह टूटेगा नहीं। आप सभी भाई बहन जानते हैं लोक व्यवहार में हमारी स्थिति क्या होती है। जैसे हम खेती कर रहे हैं, खेती करते करते ऐसी स्थिति बनती है कि बाढ़ आ गई, कुछ तूफान आ गया, बारिश आ गई, खेती खराब हो गई, हो जाती है ऐसा प्रकृति का प्रकोप कभी-कभी आ जाता है। तो आदमी क्या करता है, एक किसान क्या है, आत्महत्या कर लेता है। ऐसा देखा है व्यवहार में, आपने भी देखते हैं और समाज में ऐसा देखने को मिलता है। तो भगवान श्री कृष्ण की जो ये योग की परिभाषा यहाँ पर ठीक ठीक बैठती है कि भैया आपको कोई इसमें दुखी होने का ज़रूरत नहीं है, आपने पूरी परिश्रम किया है, पूरी मेहनत की है, लेकिन ईश्वर को ऐसा ही मंजूर था, ऐसा भाव हमें मन में आना चाहिए कि भैया परिणाम नहीं आया तो कोई नहीं, लेकिन हमने मेहनत पूरी की। ऐसे ही विद्यार्थी स्कूल जाते हैं, कई बार फेल हो जाते हैं, मैंने ऐसे भी देखा है, फेल होने के बाद फिर आत्मग्लानि के शिकार हो जाते हैं, कुछ तो आत्मदाह करने की भी कोशिश करते हैं। तो ये जो स्थिति है, भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को कहा कि अर्जुन, ये जीवन का ये जो भौतिक दुनिया में जो भी हम कर्म करते हैं, कार्य करते हैं, इससे पार हमारा तो जन्म, ये तो एक साधन है, ये जीवन को जीने के साधन है। ये भौतिक जितने भी समाधान हम ढूंढते हैं, साध्य तो वह परमपिता परमेश्वर है। इसलिए मनुष्य को जीवन के अंतिम समय तक घबराना नहीं चाहिए और कभी ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि ये मुझे प्राप्त हुआ नहीं हुआ। हमें ऐसा सोचना चाहिए कि जो भी हम कर्म कर रहे थे वो भगवान को समर्पित करके हम कर रहे थे और भगवान के लिए कर रहे थे और भगवान के आदेशानुसार हम कर रहे थे और भगवान को जो भी मंजूर था, जो भी भगवान ने हमें फल दिया वो मुझे मंजूर है, उसको मैं प्राप्त करूंगा और फिर भी मैं हतोत्साहित नहीं होऊंगा, निराश नहीं होऊंगा और मेरे अंदर कोई भी हीन भावना नहीं आएगी, मैं दुख का अनुभव नहीं करूंगा। मैं कर्म करते हुए फिर पुनः, जैसे चींटी बार बार किसी सामान को ऊपर ले जाती है, किसी दीवार पे चढ़ाती है, गिर जाता है तो बार बार उठाती है, तो ये जो क्रम है ये ऐसा चलता रहेगा। इसी का नाम तो जीवन है, जो स्ट्रगल है, जो संघर्ष है, इसी का नाम जीवन है। ऐसा बताने का प्रयास इसमें भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को कहा है। और इसके साथ साथ फिर एक दूसरे श्लोक में, दूसरे अध्याय के गीता के पचासवें श्लोक में भगवान श्री कृष्ण पुनः योग कर्मसु कौशलम कह रहे हैं। देखिए, एक्सरसाइज नहीं कहा भगवान श्री कृष्ण ने, देखो कितनी व्यापकता है इस योग के दर्शन में।
हमने एक सामान्य व्यक्ति सोचता है कि केवल एक्सरसाइज करना, आसन कर लेना, योगाभ्यास कर लेना, ये योग है। ये भी योग है, लेकिन ये पहली सीढ़ी है। लेकिन भगवान श्री कृष्ण ने इसको विस्तार रूप से एक मनुष्य पर घटाया है। एक मनुष्य के जीवन में कैसा मनोवैज्ञानिक रूप से एक परिवर्तन आता है, जैसे भगवान श्री कृष्ण के सहयोग से अर्जुन के जीवन में आया, वो योग की स्थितियों का यहाँ पर वर्णन किया है। इसलिए हमें इसकी व्यापकता को समझने की जरूरत है। तो अगले ही जो दूसरे अध्याय के पचासवें श्लोक में भगवान श्री कृष्ण फिर कह रहे योग कर्मसु कौशलम। अब ये लाइन है योग कर्मसु कौशलम, फिर बता रहे हैं कि भाई कर्म की कुशलता का नाम योग है। अब देखिए कितना इसमें विराटता है इस शब्द में, इसकी गूढ़ रहस्य को जानते हैं। योग कर्मसु कौशलम भगवान श्री कृष्ण ने कहा, तो कर्म की कुशलता का नाम, क्योंकि संसार में आए हम हैं तो हम खाली हाथ तो बैठ नहीं सकते, कुछ न कुछ करेंगे, या सोएंगे या जागेंगे, जगेंगे तो दिन भर बैठे भी नहीं रहेंगे, तो कुछ न कुछ हमें करना ही है। तो करना क्या है? योग कर्म की कुशलता का नाम। जो भी कार्य के लिए हमें भगवान ने निमित्त बनाया है, पढ़ाई कर रहे हैं तो हमारी एकाग्रता पढ़ाई में हो, खेती कर रहे हैं तो खेती में हो, खाना खा रहे हैं तो हमारा ध्यान पूरा खाने के थाली पर उस भगवान के प्रसाद पर हो, मन ही मन भगवान को ध्याते हुए कि ये मेरे शरीर को लग जाए ये अन्न, ऐसा भाव के साथ उस अन्न को हमें ग्रहण करना है। निद्रा है में जा रहे हैं तो सोएं तो ऐसे सो जाएं बिल्कुल, ना कोई सपना आए न कोई टेंशन हो। लोग गाली तक देने लग जाते हैं एक सामान्य रूप से देखें, और अलग-अलग सपने आते हैं, बुरे सपने आते हैं, अच्छे आते हैं। तो ऐसे ही निद्रा आए दिन में कर्मयोग करते हुए, रात को बिल्कुल शांत चित्त होकर हम सो जाए। एक बार पुनः भगवान श्री कृष्ण ने एक योग के बारे में फिर अर्जुन को वर्णन किया है। इसमें भगवान श्री कृष्ण ने कहा दुख संयोग वियोगम योग संजीतम, मतलब दुख स्वरूप संसार के संयोग से रहित योग है। मतलब संसार तो दुखमय है, ऐसा दिखता है ना। हम पूरे जीवन में, अपने मनुष्य जीवन में कितने संघर्ष करते हैं। पूरे एक आम मनुष्य का जो जीवन है अलग-अलग कर्मों में निहित रहता है। खेती बाड़ी करते हैं, बिजनेस व्यापार, बच्चों को पढ़ाते हैं माता पिता, तो जीवन भर संघर्षों में ही चले जाता है। एक बचपन को छोड़ दें तो बाकी जो जीवन है वो तो पूरे दुखमय ही रहता है, नई नई उपलब्धियों को पाना चाहता है। लेकिन भगवान श्री कृष्ण ने कहा अर्जुन, एक जो कर्म कर रहे हैं ना, इसमें हम निष्कामता को प्राप्त हों, अकर्मण्य ना होकर कर्म तो पूरा करें, लेकिन निष्काम कर्म करते हुए ऐसे पूरे संसार के व्यवहार को भगवान को समर्पित करते हुए कर्मों को आगे करें। और जो ये दुख है ना, ये संसार में जो काम करते हुए, लोक व्यवहार करते हुए, कर्मयोग की साधना करते हुए, इन दुखों से पार जाने की जो स्थिति है वो योग को वर्णन करती है, वही तो योग है।
जीवन में कोई भी कार्य करें उसमें हताशा ना हो, निराशा ना हो, पूरे प्रसन्नता के साथ प्रसन्नचित्त होकर पूरे पराक्रम से, शौर्यता से, वीरता से और जो भी कर्म कर रहे हैं उसको भगवान का उपहार समझकर, भगवान का शुभ आशीष समझकर हमें उन कर्मों को करते रहना चाहिए। और जो स्थिति बनेगी कार्यों को करते करते, जो भी हमारे अंदर यदि निगेटिविटी आ जाती है, दुख का अनुभव होता है, तो योग की उपलब्धि नहीं है। अतः हमें जो योग की स्थिति बनती है अर्जुन, वो दुखों के बिना, दुख नहीं करते हुए, दुखों को नहीं प्राप्त होते हुए कर्मों की साधना करना है। और अगर ऐसा करने में हम समर्थ हैं, कोई भी कार्य करते हुए, कोई भी निष्काम कर्म को करते हुए हम दुखों को प्राप्त नहीं होते हैं, तो समझ लो हमारी योग की सिद्धि होती है। इसीलिए भगवान श्री कृष्ण ने कहा दुख संयोग वियोगम योग संजितम। तो ये वर्णन किया है कि दुखों का हमेशा अभाव रहे और ऐसे निष्काम कर्मों का निष्पादन हमें इस मनुष्य जीवन में करना चाहिए। आगे भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को पुनः समझाया है कि संसार में श्रेष्ठ कौन है, श्रेष्ठ जन कौन है। संसार में सभी लोग तो कर्म कर रहे हैं, तो कर्म कर रहे हैं, अलग-अलग तपस्याओं में लीन हैं, अलग-अलग साधनों को इकट्ठा करने के लिए अलग कर्म कर रहे हैं। तो भगवान श्री कृष्ण ने एक श्लोक में पुनः बहुत सरलता से अर्जुन को समझाया। क्या समझाया? तपस्योभ्यो अधिको योगी ज्ञानभ्योपि मतोधिक कर्मभ्योश्च अधिको योगी तस्मात् योगी भव अर्जुन। अर्जुन को समझाते हुए श्री कृष्ण ने कहा, हे अर्जुन, अलग-अलग शरीर का तप, मानसिक तप, सांसारिक तपों पर लोग लगे हैं, ऐसा व्यवहार में दिखाई दे रहा है, इस मृत्यु लोक में आपको ऐसा दिखाई दे रहा है। और अलग-अलग ज्ञानी जन अपने बुद्धि के बल पर, अपने ज्ञान के बल पर अलग-अलग कार्यों पर लगे हैं, अलग-अलग कार्यों का निष्पादन कर रहे हैं। कोई आईएएस बनना है, कोई आज के युग में कोई पीसीएस बनना है, बड़े-बड़े विभागों में बड़े-बड़ी पोस्टों पर बैठे हैं। तपस्योभ्यो अधिको योगी ज्ञानभ्यो भी मत अधिको कर्मभ्योश्च अधिको योगी। ऐसे ही अलग-अलग कर्मों का भी सृजन कर रहे हैं। कोई खेती कर रहा है, कोई बिजनेस कर रहा है, कोई पढ़ाई कर रहा है, कोई इंजीनियर है, कोई डॉक्टर है, कोई लॉयर है, अलग-अलग कर्म योग में भी साधना कर रहा है। लेकिन भगवान श्री कृष्ण ने कहा, इन सभी लोगों में चाहे कर्मयोगी हो, अलग-अलग तपों में लीन हो, अलग-अलग ज्ञानी जन हो, इनमें जो श्रेष्ठ है वह योगी है। इसलिए तू योगी बन जा, तटस्थ होकर इस महाभारत के इस युद्ध में, इस कुरुक्षेत्र के रण में तू विजयी होगा। अगर मेरा आचरण करेगा, मेरी बातों का पालन करेगा, तो तू योगी बनकर तटस्थ होकर युद्ध के लिए तैयार हो और अपने हथियार उठा और युद्ध इस रणभूमि में अपने पराक्रम को दिखा। लोग व्यवहार में कहते हैं कि योगी कौन है। आज के युग में अगर हम देखें, योग की तुलना करते हैं कि योगी संन्यासी के गुण क्या है, योगी के गुण क्या है। कोई भी संसार में जो भगवा वस्त्र पहन लेता है उस क्या ये, ये योगी है? या कोई एक संशय का माहौल है कि योगी है कौन, तपस्वी है कौन और संन्यासी कौन है। एक सन्यास पे जिसको बाबा कहते हैं आजकल, संन्यासी कहते हैं, स्वामी कहते हैं, वो है कौन? इसको भी भगवान श्री कृष्ण ने बहुत सरल तरीके से अर्जुन को बताया है। तो आप लोग भी ये बता सकते हैं योगी को क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये भी एक संशय है। आजकल तो सोशल मीडिया पे ये डिबेट होती है, एक संन्यासी को लोगों ने शास्त्र का अध्ययन किया नहीं लेकिन अपना ज्ञान बांटते रहते हैं। लेकिन ये जो श्लोक यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को दिया, ये ठीक आप भी जितने भी भाई बहन इस मुझे सुन रहे हैं तो आप भी इसको बता सकते हैं। क्या बोला भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को? अनाश्रितः कर्म फलम कार्यम कर्म करोति य सन्यासी च योगी च नो निरग्रिर न चाक्रिर। जो अनाश्रित भाव से कर्म करता है उसमें एक संन्यासी, जो ये तो परंपराएं हैं, ये आदि गुरु शंकर ने जो परंपरा चलाई है संन्यास परंपरा, ये वहाँ से चली है। लेकिन ये देश तो इस भारत में तो अनादिकाल से सन्यासियों का एक बोलबाला रहा है, बहुत मार्गदर्शन रहा है। पहले तो गृहस्थ में भी संन्यासी होते थे, गृहस्थ में क्योंकि संन्यास रूप ही उनका जीवन था। ये संन्यास परंपरा तो ये अभी आठवीं नौवीं शताब्दी से चली है। तो अनाश्रित कर्म फलम, अनासक्त होकर भाव में जो कर्म करता है, एक संन्यासी बन गया अगर गेरुए कपड़े पहन लेता है तो वो अनासक्त होकर कि भैया मुझे कुछ आवश्यकता नहीं है, अपने जीवन के लिए जितना जीने के लिए नितांत आवश्यकता है उतने मैं भौतिक संसाधनों का प्रयोग करूं, बाकी समाज कल्याण के लिए लगाऊं। वैसे ही एक गृहस्थ के लिए, परिवार के लिए जितनी समृद्धि की आवश्यकता है, जितने ऐश्वर्य की संसाधनों की आवश्यकता है, उतने मैं अपने परिवार के लिए लगाऊं, बाकी मैं समाज सेवा के लिए, राष्ट्र निर्माण के लिए, विश्व निर्माण के लिए अपने पुण्याशय को बढ़ाने पर मैं खर्च करूं। यह है अनासक्त होकर अनाश्रित कर्म फलम। और ससन्यासी चो योगी चो न, ऐसा जो करता है, अनाश्रित होकर जो कर्म करता है, वो जो है संन्यासी है, योगी है, ऐसा भगवान ने इस श्लोक में बताया। इसलिए आप भी इस श्लोक का उदाहरण दे सकते हैं। अनाश्रितः कर्म फलम कार्यम कर्म करोति य ससन्यासी च योगी च नो निरग्निर् न चाक्रिय। तो छठा अध्याय का पहला श्लोक है, इसका वर्णन यहाँ पर संन्यासी का अर्थ क्या है, संन्यासी कौन है, योगी कौन है, यहाँ पर समझाने का प्रयास भगवान श्री कृष्ण ने किया है। भगवान श्री कृष्ण जब धरती पर अवतरित हुए थे, आज से बावन सौ साल पहले की बात है, तो उस समय तो शायद शारीरिक व्याधियां होती नहीं थी, क्योंकि प्रकृति शुद्ध थी, पंच तत्व ही शुद्ध थे, कोई बीमारी का वैसे ही बलिष्ठ शरीर होते थे, चार सौ वर्ष तक तो उम्र होती थी व्यक्ति की। तो उस समय जो भगवान श्री कृष्ण ने जो वर्णन किया है, उस समय शायद आज ये शास्त्र लिखा गया होता तो अलग दृष्टि से शारीरिक व्यायाम वगैरह के बारे में भी यहाँ लिखते थे, लेकिन उस समय जो है शरीर की साधना वैसे ही करते थे, ब्रह्मचर्य का पालन करते थे, यम नियम का लोग पालन करते थे। तो वहाँ पर भगवान श्री कृष्ण ने केवल जो साधना के रूप में जो वर्णन किया है, नाक के अग्रभाग पर आँखों को लगाकर ओम नाम का जप करने के लिए कहा है। तो इसमें भी एक श्लोक यहाँ पर है, समम काया शिरो ग्रीवम धारयन चलम चित्र संप्रेक्ष्य नासिकाग्रम स्वम दिशः च अवलोकयन। मतलब काया सिर व गले को समान अचल धारण करके, अपने शरीर को, सिर को और गले को अचल धारण करके स्थिर बैठकर अपने आँखों को, नेत्रों को नाक के अग्रभाग पर जहाँ पर प्राणवायु प्रवाहित होती है वहाँ पर लगाकर मेरा नाम वर्णन करने के लिए कहा है। मतलब मेरा मतलब वो पूरे ईश्वरत्व को वहाँ पर प्रकट कर रहे हैं वहाँ पर, क्योंकि अन्य अध्यायों में भगवान श्री कृष्ण ने ओमित एकाक्षरम ब्रह्म व्यवहारन माम अनुसमरम यह प्रयाति तजन देहम सयाति परमाम गतिम। मैं का वर्णन वहाँ पर मतलब ओम के नाम का जप करने के लिए और नाक के अग्रभाग पर मन को लगाकर स्थिर बैठकर शरीर को स्थिर कर कर सर को, अपने शरीर को और गले को सीधा रखते हुए ध्यान करने के लिए कहा है, योग करने के लिए कहा है। अलग अलग विषयों पर हमने चर्चा की, योग के बारे में आज ये चर्चा चल रही है। अब अगली बात आती है, योग की सिद्धि किसको होगी, किसको प्राप्त होगा, कैसी स्थिति एक मनुष्य की चाहिए। ये हमारे जो शरीर पिंड है, ये भौतिक शरीर है, इसके बारे में हम क्या करें क्या ना करें जिससे कि हम योग की सिद्धि करें, योग को प्राप्त हो जाएं, भगवत्ता को प्राप्त हो जाएं, ईश्वर को प्राप्त हो जाएं। इसके बारे में भगवान श्री कृष्ण ने आगे कहा है, युक्त आहार विहारस्य युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्त स्वप्नस्य बोधस्य योगो भवति। युक्त आहार विहारस्य मतलब आहार और विहार की बात की भगवान ने। सबसे पहले भैया योग की बात तो, साधना की बात तो बाद में करेंगे। जैसे कि एक सांसारिक रूप से मैंने कहा कि योग के बारे में कहते हैं कि योग तो एक्सरसाइज है। अगर एक्सरसाइज ही योग होता तो एक जो नट होता है ना, जो ये सर्कस अब वाला होता, जो सर्कस करते हैं वो नट कहते हैं उसको, वो सबसे बड़ा योगी होता है, कितने अच्छा वो एक्सरसाइज कर लेता, लेकिन उसको योगी नहीं कहा गया। तो युक्त आहार विहारस्य, आहार सात्विक भोजन ग्राही हमारा शरीर हो, हम किसी भी प्रकार की हिंसा से प्राप्त अन्न को ग्रहण ना करें। शारीरिक हिंसा, मानसिक हिंसा, जानवरों को उत्पीड़ित करके, आज के देखो, आज तो भक्ति भी ऐसी करते हैं लोग, ईश्वर को प्राप्त करने के लिए मांस खाते हैं, जानवरों को दुख देकर मांस भक्षण करते हैं। तो भगवान श्री कृष्ण ने कहा इनके लिए कोई योग, पहले तो ये अपने आहार को नियमित करें, आहार शुद्ध करें, बासी भोजन नहीं करें, जो नमक तेज तेल वाला सामान जो भोजन है उसको भी ग्रहण न करें। हमारा भोजन जो सात्विक हो और पूर्ण तामसिक और राजसिक प्रवृत्ति का भोजन हम कतई ना करें और सात्विक भोजन करें और समय पे करें, बासी भोजन ना करें। तो युक्त आहार विहार और फिर विहार, विहार मतलब आप कह सकते हैं जो हमारा आचरण है, जो हमारा यम नियम आसन प्राणायाम का जो साधना है, उसके द्वारा यम में हिंसा ना हो, हमारे चोरी ना करें, अस्तेय ना करें, अपरिग्रह का जो भावना है, सत्य बोलें, और फिर शौच शरीर की शुद्धि करें। तो यम नियम का पालन करते हुए हम अगर जीवन जिएंगे तो ये उसके गुण हैं, ये उसके प्राथमिक जो योग्यता है एक योगी की, योग साधक की, भगवान को प्राप्त करने का जो इच्छुक है उसके लिए पहले यही साधन है कि युक्त आहार विहारस्य युक्त चेष्टस्य कर्मसु, और तभी उसके जीवन के सारे दुखों का नाश होगा। जितने भी उसको दुख है, चाहे शारीरिक, मानसिक, जो अलग-अलग शास्त्रों के अनुसार जो आध्यात्मिक दुख हैं, आदि भौतिक, आदि दैविक, जितने भी प्रकार के दुखों का समावेश उसके जीवन में है, उन दुखों से भी उसको निवृत्ति मिल जाएगी। तब जब वो युक्त आहार विहार से युक्त चेष्ट से कर्मसु की भावना से प्रेरित होगा और अपने जीवन को सदाचार की ओर लाएगा और संयम की ओर लाएगा, तो योग साधना के लिए वो युक्त है, वो उसके लिए यह रास्ता सरल है। फिर ऐसा करके वो योग की सिद्धि को प्राप्त कर सकता है, ऐसा भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को बताया है। इसलिए हमारा भोजन और भोजन भी शुद्ध हो, स्वस्थ हो, साफ हो और गलत मांसाहार से मुक्त हो और आचरण की पवित्रता यम नियम का पालन करते हुए ऐसा भोजन हम करेंगे तो हम साधक बनेंगे, हमारा सामर्थ्य जगेगा और भगवान को प्राप्त करने के लिए हम अगली श्रेणी की ओर आगे बढ़ेंगे। वैसे तो भगवान श्री कृष्ण ने 18 अध्यायों में योग का ही वर्णन किया है। अर्जुन विषाद योग से लेकर कर्म संन्यास से लेकर मोक्ष संन्यास तक जितने भी 18 प्रकार के योगों का वर्णन किया है, तो कम शब्दों में मैंने मुख्य रूप से जो हमारे लिए व्यवहारिक रूप से आवश्यक है, एक आम जनता के लिए आवश्यक है, उतना आपको इस विषय को आपके सम्मुख रखने का आज प्रयास किया है। और अगले अध्यायों में हम अलग-अलग जो, क्योंकि अलग-अलग शास्त्रों में भी अलग-अलग प्रकार से योगों का वर्णन है, तो ये जो है हमारे मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से पार जो वर्णन है, वहाँ उस दृष्टि को ध्यान में रखकर ये आज अपने ये विषय रखा है। भगवत गीता के अनुसार भगवान श्री कृष्ण ने जो योग का पथ बताया है भगवान ने अर्जुन को, उसके विषय में चर्चा की। फिर अन्य विषयों में अगले एपिसोड में हम चर्चा करेंगे। तब तक के लिए ओम शांति शांति शांति।